नमस्कार, डीएनएक्स धर्म कर्म में स्वागत है आपका। ज्येष्ठ शुक्ल पक्ष एकादशी, निर्जला एकादशी। ज्येष्ठ माह के प्रथम पखवाड़े में पड़ने वाले शुक्ल पक्ष की एकादशी को निर्जला एकादशी के नाम से जाना जाता है। इस एकादशी को भीमसेनी एकादशी और पांडव एकादशी भी कहा जाता है। निर्जला एकादशी अर्थात बिना पानी के व्रत को निर्जला व्रत कहते हैं और निर्जला एकादशी का उपवास किसी भी प्रकार के भोजन और पानी के बिना किया जाता है। उपवास के कठोर नियमों के कारण सभी व्रतों में निर्जला एकादशी व्रत सबसे कठिन होता है। एकादशी तिथि को भगवान नारायण श्री हरि का स्मरण करते हुए व्रत रहने का विधान है। शास्त्रों में प्रत्येक पखवाड़े पड़ने वाले एकादशी की महिमा बताई गई है। श्री हरि नारायण ने स्वयं अपने मुख से एकादशी की महिमा और इससे होने वाले लाभों को बताया है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। निर्जला एकादशी में श्रद्धालु भोजन ही नहीं वरन पानी भी ग्रहण नहीं करते। जो श्रद्धालु साल के पूरे चौबीस एकादशी का उपवास नहीं कर सकते उन्हें निर्जला एकादशी का उपवास करना चाहिए, क्योंकि निर्जला एकादशी का उपवास करने से सभी चौबीस एकादशियों का फल मिल जाता है। निर्जला एकादशी का व्रत ज्येष्ठ माह में शुक्ल पक्ष के दौरान किया जाता है। अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार यह मई और जून माह में पड़ता है। निर्जला एकादशी के पहले दिन पड़ने वाली तिथि दशमी को गंगा दशहरा के नाम से मनाया जाता है। कभी-कभी गंगा दशहरा और निर्जला एकादशी एक ही तिथि को पड़ता है। आइए जानें निर्जला एकादशी की कथा के पीछे के पौराणिक कारण। दोस्तों, महाभारत काल में पांचों पांडव के संबंध में आप सभी जानते थे। सम्राट युधिष्ठिर और इनके दूसरे नंबर का भाई भीमसेन, अर्जुन, नकुल और सहदेव। इन्हीं पांच पांडवों में से दूसरे भाई भीमसेन, जो खाने पीने के अत्यधिक शौकीन थे और अपनी भूख को नियंत्रित कर पाने में सक्षम नहीं थे, उनसे एकादशी का व्रत नहीं रहा जाता था। जबकि पांचों पांडव और द्रौपदी एकादशी का व्रत रहते थे। पांचों पांडवों में से चारों भाई और द्रौपदी एकादशी का व्रत बड़ी श्रद्धा से किया करते थे। अन्य पांडवों के साथ रहते हुए भीमसेन अपनी इस लाचारी और कमजोरी को लेकर बहुत परेशान थे। भीमसेन को लगता था कि वह एकादशी व्रत न करके भगवान विष्णु का अनादर कर रहा है। इस दुविधा से उभरने के लिए भीमसेन महर्षि व्यास के पास गए। तब महर्षि व्यास ने भीमसेन को एकादशी व्रत रहने का सुझाव दिया। उन्होंने भीमसेन से कहा कि आप साल में एक बार निर्जला एकादशी का व्रत रहा करो। निर्जला एकादशी साल की चौबीस एकादशियों के तुल्य है। इसी pauranik katha के बाद निर्जला एकादशी को भीमसेनी एकादशी और पांडव एकादशी भी कहा जाता है। दोस्तों, DNX TV पर आपने सभी एकादशी व्रत का महिमा देखा है। सभी एकादशी तिथियों के पीछे के पौराणिक कारण को देखते रहते हैं।
आइए आज हम जानते हैं एकादशी व्रत उपवास के बाद पारण कैसे करें। किसी भी व्रत को रहने के बाद दूसरे दिन उस व्रत को तोड़ने के बाद खाने की प्रक्रिया को पारण कहा जाता है। एकादशी व्रत का पारण अगले दिन सूर्योदय के बाद किया जाता है। एकादशी व्रत का पारण द्वादशी तिथि समाप्त होने से पहले करना अति आवश्यक है। यदि द्वादशी तिथि सूर्योदय से पहले समाप्त हो गई तो एकादशी व्रत का पारण सूर्योदय के बाद ही होता है। द्वादशी तिथि के भीतर पारण न करना पाप करने के समान होता है। एकादशी व्रत का पारण हरिवासर के दौरान भी नहीं करना चाहिए। जो श्रद्धालु व्रत कर रहे हैं उन्हें व्रत तोड़ने से पहले हरिवासर समाप्त होने की प्रतीक्षा करनी चाहिए। हरिवासर द्वादशी तिथि की पहली एक चौथाई अवधि है। व्रत तोड़ने के लिए सबसे उपयुक्त समय प्रातःकाल होता है। व्रत करने वाले श्रद्धालुओं को मध्याह्न के दौरान व्रत तोड़ने से बचना चाहिए। यदि किसी कारण से कोई प्रातःकाल पारण करने में सक्षम नहीं है तो उसे मध्याह्न के बाद की अवधि चुनना चाहिए। मध्याह्न में पारण करने से हर हाल में बचना चाहिए। कभी-कभी एकादशी व्रत लगातार दो दिनों के लिए हो जाता है। जब एकादशी व्रत दो दिनों का होता है तब स्मार्ट परिवारजनों को पहले दिन एकादशी व्रत करना चाहिए। दूसरे दिन वाली एकादशी को दूजी एकादशी कहा जाता है। सन्यासी, साधक, विधवा और मोक्ष प्राप्ति के इच्छुक श्रद्धालुओं को दूजी एकादशी के दिन व्रत करना चाहिए। जब जब एकादशी व्रत दो दिन का होता है तब तब दूजी एकादशी और वैष्णव एकादशी एक ही दिन होती है। तो यह रही एकादशी तिथि के बारे में pauranik katha को रहने की विधि और पारण का विधान। आप भी अपनी मनोरथ पूर्ण करने के लिए रहिए एकादशी का व्रत और शीघ्र हासिल करें भगवान श्री हरि विष्णु का सानिध्य। आपकी हर मनोकामना भगवान विष्णु पूरी करें। धर्म, कर्म, अध्यात्म से जुड़े अपनी पसंदीदा वीडियो के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक और शेयर करना ना भूलें।